तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। आज लगभग तीन से चार दिनों के बाद आपके लिए आज की वीडियो आज ही अपलोड हो रही है, क्योंकि मैं यहाँ पे था नहीं जहाँ से मेरी वीडियो अपलोड होती है। और कई लोगों को जैसे जो टेलीग्राम वगैरह पे नहीं जुड़े हैं उनको चीज़ें पता नहीं चल पाती कि वीडियो आएगी या नहीं आएगी। तो आप लोगों से अनुरोध मैं करता हूँ कि आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। लिंक कई लोग पूछते हैं लिंक आपको कहाँ पर मिलेगा, मैंने पहले भी कहा है आप यूट्यूब चैनल खोलिए मेरा, उस चैनल के मेन पेज पर जाइए, उसके लास्ट में आप राइट हैंड साइड पर अबाउट लिखा होगा वहाँ पर क्लिक कीजिए, उसके नीचे आपको कहीं ना कहीं टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी मिलेगा, टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मिलेगा, वहां से आप लोगों को इस चीज का अपडेट मिल पाएगा। ठीक है, इस दौरान बीच में जो मेरा यहाँ पे नहीं था, मैं आप लोगों को वीडियो नहीं मिल पाई, तो मेरा हल्द्वानी में उस टाइम पे गया था, वहाँ पे जितने भी छात्र आए थे उन सभी का शुक्रिया आपके सम्मान के लिए, जितना रिस्पेक्ट जितना सम्मान आप लोगों ने दिखाया उसके लिए मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। अब आती है बात एग्जाम को लेके, क्योंकि मैं कल पहुंचा, कल मैं मतलब देर रात पहुंचा और अभी मुझे वीडियो बनानी पड़ रही है और अभी इसके बाद ऑफिस वगैरह, तो मैं कोई टॉपिक नहीं तैयार कर पाया आपके लिए। दो चार दिन हैं अब, ठीक है, यानी चार दिन आपके वीडियो vpdo एग्जाम के लिए हैं। दो क्लासेस कंप्यूटर की मैं कराऊंगा यहाँ पे, अब जो मतलब बची हैं दो क्लासेस कंप्यूटर की और दो क्लासेस आपकी मेडिवल हिस्ट्री की। बस फिलहाल के लिए मैं आप लोगों को इतना ही करा पाऊंगा। और जितना मैंने एक साल में कोशिश की है, जितना मेरी रीच थी, मैंने उतना अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश की और उम्मीद करता हूं कि आपने भी कुछ ना कुछ अपने स्तर से तैयार कर लिया होगा। तो आप बहुत बढ़िया आपका पेपर होगा। पॉजिटिव एटीट्यूड रखना है, पॉजिटिव माइंडसेट के साथ पेपर देने जाना है। इस दौरान जो बचे तीन या चार दिन है, इसमें बहुत ज़्यादा उथल पुथल नहीं होनी चाहिए आपकी ज़िंदगी में। यानी कई लोग अभी भी मैसेज कर रहे हैं, सर लास्ट टाइम की स्ट्रेटेजी बताओ, सर ये करो वो करो। कुछ ही नहीं करना है, एंजॉय करो यार, एंजॉय। मैं तो कहता हूँ एंजॉय करो, कभी कहीं जाओ, कभी घूमे आओ, कभी अलग अलग टाइप की डिशेस खाओ, मतलब थोड़ा सा एंजॉय करो लाइफ को, क्योंकि लास्ट टाइम पे हमेशा ढिलाई बरत लोगे तो आपका ये पॉजिटिव भी रहता है कभी कभी। इसका सेंस क्या है, देखो जैसे मैं कह रहा हूँ लास्ट टाइम पे अगर आप ढिलाई बरत लोगे, खासकर ऐसे एग्जाम में वन डे, आपने जो पिछले एक साल से दो साल से तैयारी की है वो अगर पेपर में नहीं आता तो नामुमकिन समझो कि लास्ट के चार दिन का पेपर में आएगा। ठीक है, ये तो इम्पॉसिबल समझ लीजिए। अब बताइए, लगातार इतने टाइम से तैयारी कर रहे हो, इतने टाइम से प्रिपरेशन कर रहे हो और पेपर भी आपका जो है पहले ही सेट हो चुका होगा और आप लोग एक मतलब जितना आपका सिलेबस है वो आप लोग तैयार करके जा रहे हैं, उसके बाद बताइए पेपर में क्या आएगा। आएगा तो सबके लिए आएगा, नहीं आएगा तो किसी के लिए नहीं आएगा। मतलब कि ये कहना चाह रहा हूं, पढ़ने वाला विद्यार्थी, अब हम लोग ये नहीं कह सकते ना कि यार हम पेपर देने गए थे सर हम इतने मार्क्स के आसपास आ रहे हैं और हम जो है पेपर थोड़ा अच्छा था। अब फाइनली हमारा जो ध्येय है, हमारा उद्देश्य, हमारा नाम कट ऑफ के अंदर आए, यानी जो फाइनल सिलेक्शन होगा कट ऑफ में हमारा नाम आना चाहिए, हम ये मान के चल रहे हैं एग्जाम देने के लिए। ठीक है, और लास्ट के चार दिन अब कहोगे क्या करूं, कैसे करूं, क्या करूं, मेरी जो व्यक्तिगत राय है, आप लोगों के लिए जो मेरी व्यक्तिगत राय है, चार दिन आप कुछ मत देखो, कंप्यूटर और हिंदी देख लो। ठीक है, क्या पता एक दो क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन यहां से आ जाएं। जितना मैं समझ रहा हूं जीएस मत पढ़ो अब, क्योंकि अगर आपने जीएस तैयार किया तो क्या करोगे जीएस पढ़ के, यूके भी छोड़ो, गोली मारो, करंट अफेयर भी गोली मारो, कुछ नहीं होना है अब, ठीक है। जितना पढ़ लिया था पढ़ लिया था। रीजनिंग वगैरह अगर किसी की कमजोर है तो एक दो क्वेश्चन आएंगे, दो तीन क्वेश्चन आएंगे, इससे ऊपर नहीं आने वाले, इसको भी छोड़ो। हाँ, कंप्यूटर को मैं कहूंगा कि थोड़ा सा आप लोग लास्ट टाइम पे देख लीजिए, हिंदी को एक बार अच्छे से आप लोग देख लीजिए। चार दिन में अगर आप दो सेक्शन कम से कम इससे पच्चीस से तीस नंबर का आने की संभावना कंप्लीट है, क्योंकि बीस नंबर की तो हिंदी आएगी आएगी, उसके अलावा कंप्यूटर पाँच सात आठ नंबर चार नंबर तीन नंबर जितना भी आएगा, कंप्यूटर भी आपका पेपर में वीडियो vpdo में पूछा जाएगा। तो इतना आप लोग अगर अभी लास्ट टाइम पे करते हैं तो आपके लिए सही चीज हो सकती है, ठीक है। इसके अलावा देखिए, अब पढ़ लिए है, पढ़ा तो है ना, बिल्कुल हाँ कहो, जोर से कहो, घबराओ मत, मेरा साथ है आप लोगों के साथ, क्यों टेंशन लेते हो बताओ। पेपर ही तो है, कौन सा पहाड़ टूट रहा है। वीडियो vpdo नहीं तो पटवारी लेखपाल आएगा, एंटी नायब तहसीलदार आएगा, हजारों पेपर आते हैं, पुलिस भर्ती आएगी, बंदी रक्षक, क्या है यार तुम भी बस छोटी छोटी चीजों को लेके इतना प्रेशराइज्ड हो, सर नहीं होगा तो क्या करेगा, हम लुट गए, हम बर्बाद हो गए, हम कहीं के नहीं रहे, सर हमारा इस धरती पे जीना व्यर्थ है। ऐसी भावनाएं नहीं लानी है अपने अंदर। ये एग्जाम है और जिंदगी नाम ही एग्जाम का है, आज नहीं तो कल हम लोग सेलेक्ट होंगे, कभी ना कभी तो होंगे। बताइए, जब पेपर देने आते हैं आज तक इतने रिजल्ट आए, अब एक बैच निकला, अब पोस्ट कितनी आठ सौ nine, eight hundred and ninety two three कुछ ऐसे समथिंग पोस्ट होंगे, ये लोग सेलेक्ट हो गए, चार दिन सेलेक्ट हो गए, फिर ये लग गए, फिर ये अगली तैयारी में लग जाते हैं। मतलब यही लोग ना, जैसे बहुत से लोग वीडियो vpdo बनेंगे, फिर आगे की सोचते हैं, वो आगे की तैयारी में लग जाते हैं। आप लोगों का किसी का बाई चांस नहीं हो पाता, तीन चार दिन बाद आप भी भूल जाते हैं, लेकिन सदाबहार स्टूडेंट बन के रहना है, यानी ऐसा नहीं कि मौसमी स्टूडेंट। कई लोग वीडियो vpdo की तैयारी, भगवान न करे किसी का पेपर खराब हो, अगर किसी का खराब होता है तो फिर पढ़ाई छोड़ देते हैं, ऐसे हरकतें मत किया करो, ठीक है। जिंदगी परीक्षा का नाम है, आज नहीं तो कल हमारा सिलेक्शन होगा, इस एटीट्यूड के साथ आपको आगे बढ़ना है। और मेरा पिछले एक साल से यही संदेश है, पढ़ाना लिखाना अपनी जगह है बच्चों, देखो पढ़ता कौन है, लिखता कौन है, समझाता कौन है, वो सब अपनी जगह है। जब एग्जाम हॉल में जाते हैं, आपके लिए दो घंटे कैसे हुए, कैसे आपने उस दो घंटों को बिताया, वो आपकी ज़िंदगी को, मतलब ये जो करियर है या एग्जाम है, इसको तय करते हैं कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। इसके अलावा लाइफ में और भी चीज़ें हैं, ऐसा नहीं कि हमारा एक पेपर कुछ खराब होता है या नहीं कर पाते हैं तो हम बर्बाद हो गए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। कई बच्चे ऐसे हैं, देखो अभी तैयारी शुरू की है, कई ऐसे अट्ठाईस उनतीस साल के बाद तैयारी कर रहे हैं, कभी पैंतीस छत्तीस में तैयारी कर रहे हैं, लेकिन होप, उम्मीद है ना, एक जीने की, जिंदगी जीने की एक वजह होती है, वो मिलनी चाहिए। हम इस बार अगर किसी केस में नहीं कर पाते तो अगली बार हम करेंगे, इस एटीट्यूड के साथ आपको आगे बढ़ना है। और जहां तक मेरा मानना है, जहां तक मेरी उम्मीद है, मैं ये मानता हूं कि आप लोग करेंगे, आप लोग बहुत बढ़िया पेपर करके आएंगे। अब पेपर टफ और आसानी की जो बात आती है, वहां थोड़ा सा बस एक रिक्वेस्ट है, आज के इस समय को नोट कर लीजिए कि सर ने इस टाइम पे क्या कहा था, जितने, क्योंकि तीन शिफ्टों में पेपर होगा, शायद तीन शिफ्टों में ही है, तो नोट करके रख लीजिए कि सर ने क्या कहा था। मेरी रिक्वेस्ट उन सभी छात्रों से है जो पढ़ने वाले हैं। अब आप कहोगे, अब हर कोई ये कहेगा मैं भी तो पढ़ने वाला हूं, मैं भी तो पढ़ने वाला हूं, पढ़ तो हम भी रहे, ऐसा नहीं। मेरे कहने का ये मतलब है, जैसे एक इंसान है, मैं हूं, मैं ही जानता हूं कि मुझे कितना आता है कितना नहीं आता है, यानी अपने अंदर का जो मेरा मतलब अंदर का जो मेरा टैलेंट है या जितना मैं अपने बारे में जानता हूँ उतना ही आप लोग अपने बारे में जाएंगे, आप दूसरे को जज नहीं कर सकते। अगर आप मेरे से कहोगे सर ऐसे वैसे, वो अलग चीज़ है, ठीक है। लेकिन इंसान को क्या होता क्या है, उसके अंदर उसको कितना आता है, कितनी उसकी चीज़ें उसके पास है, वो स्वयं वो जान सकता है, इसके अलावा कोई नहीं जान सकता। तो ऐसे छात्र जिसको किसी भी केस में ये लगता है कि उसने उत्तराखंड पढ़ी हुई है, हिंदी पढ़ी है, जीएस उसने टच किया हुआ है, कंप्यूटर उसने सारा सेक्शन देखा ही है, मतलब जितना भी दिया है इतना उसने किया हुआ है और वो पेपर देने जा रहा है, उसके बावजूद अगर आपका पेपर कठिन आता है, आपको लगता है कि पहुंच से बाहर आ गया, एक तो क्वेश्चन को देख के आइडिया आ जाता है ना यार ये क्वेश्चन यार इसने कहां से पूछ दिया, ऐसा नहीं आया, लगा यार ये क्वेश्चन है तो आसान लेकिन मुझे नहीं आ रहा, तो देखो दोनों में डिफरेंस है। तो ऐसे केस में जैसे मैं हल्द्वानी वाले बच्चों से कहता भावुक मत होना। भावुक मत होना का मतलब इमोशनल हो जाते हैं, सर हमारे मार्क्स नहीं आ पा रहे, हम सोच रहे थे 55 तो हमें एग्जैक्ट आए, लेकिन हमें लगा कि कट ऑफ नहीं हो पाएगी 55, 98 करके आगे। जब घर आए रिजल्ट में कितने मार्क्स आ रहे बेटा, 45 आ रहे सर, बाकी सर मुझे आते थे 56 से 57 में करके आया था, लेकिन मार्क्स मेरे नेगेटिव के चक्कर में 45 हो गए, तो मैंने कहा कि नेगेटिव करके आओ। तो मैं इतना आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, बहुत बढ़िया तरीके से अनुरोध करता हूँ, हाथ जोड़ के अनुरोध करता हूँ, ध्यान से जब पेपर देने जाओगे उस पेपर को पूरा एनालाइज करना कि टफ है कि आसान है। वन डे एग्जाम में कोई और रणनीति नहीं हो सकती, क्योंकि आपको एक ही चयन, एक ही मतलब दो घंटे में आपका सिलेक्शन हो भी सकता है, नहीं भी, और उसी के आधार पे आपका कट ऑफ बननी है। तो वन डे एग्जाम में पेपर के क्वेश्चन का स्टैंडर्ड देखना कि कैसा है और आपको कितने आ रहे हैं, और दुआ करो पेपर टफ आए, रिक्वेस्ट करो, ठीक है। मैं फिर से कह रहा हूं, रिक्वेस्ट करो कि पेपर टफ आए। पेपर टफ का मतलब जिसकी जो कट ऑफ है वो यहां गिर जाए, मतलब इनके बीच आपकी कट ऑफ रहे, यहाँ आपकी कट ऑफ रहे, ऐसा पेपर मैं चाहता हूं और ऐसा आना भी चाहिए। तब जाके अगर आपने थोड़े से भी अगर ढंग से पढ़ाई की है, थोड़ा सा अगर आपने मेहनत की है, तो आप लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, पहुंच सकते हैं। और ये बहुत अच्छा तरीका होता है, यहाँ अगर आप पहुंच गए तो इसका मतलब आप सिलेक्शन को लेकर बहुत ज्यादा क्या हो सकते हैं, आश्वस्त हो सकते हैं। पेपर हल्का आ गया, 90, 92, 94 करके आ रहे, पता ही नहीं चलेगा कट ऑफ कितनी जाएगी। यहाँ तो अगर ईजी पेपर आएगा तो माइनर मिस्टेक भी आपको बाहर कर सकता है, लेकिन टफ पेपर में कुछ भी अगर आपका पड़ा हुआ, क्योंकि हम लोग जो तैयारी करते हैं वो टफ पेपर की ही करते हैं, अगर आप लोगों को कुछ भी पड़ा हुआ आ गया तो आप लोगों के सिलेक्शन के चांसेस बन जाते हैं, ठीक है। तो निराशा जिंदगी से हटाओ और जो मतलब ये नेगेटिविटी है उसको हटाओ, पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ आगे बढ़ो। हम लोग करके दिखाएंगे, हम लोग निकाल के दिखाएंगे, आज नहीं तो कल हम लोग निकाल के दिखाएंगे। पेपर ही है, जब पेपर जैसे होता है ना, अब हम साल भर कितनी मेहनत करते हैं, हमने साल भर पढ़ा, उस दिन हमें हर चीज इंपॉर्टेंट लगती है, यानी पूरे ईयर हमें वो चीज इंपॉर्टेंट लगेगी, लेकिन जैसे ही एग्जाम समय पास आता है हमें ये पता चल जाता है क्या चीज इंपॉर्टेंट है क्या नहीं है। ध्यान से सुनना, आपको खुद पता चल जाएगा। इग्नोरेंस करना, जैसे आप पेपर देखते हो तुरंत पन्ने पलटाओ अपने नोट्स के, आपको खुद ही पता चल जाएगा ये पेपर में नहीं आएगी, ये होता है। और आज जैसे आपका हंड्रेड परसेंट आपका कोर्स है, सौ प्रतिशत आपने तैयारी की है, आप ये मान के चलो।
मात्र 30 परसेंट आपके नोट्स में ऐसी चीज़ें होती हैं जो पेपर में आने लायक होती हैं, ये रियलिटी है, ठीक है। बाकी आपका सेंस, आपका नॉलेज, आपने किताबों में से कहाँ कितना देखा, आपने कितनी किताबों का अध्ययन किया, उन चीज़ों पे डिपेंड करता है आपका एग्जाम में आपका प्रेशर आप पे कितना काम कर रहा है, यानी आपका सेंस कितना वहाँ पे मजबूत है। इन सब चीज़ों को लेकर, इन्हीं आधारभूत बातों को लेकर आपका पेपर बनता है और ये सच है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। अब बात आती है सर नहीं हुआ तो क्या हुआ, अब नहीं, पहले तो देखो पांच तारीख तक तो साइलेंट रहो, जितने बैच निपट जाते हैं किसी से डिस्कस नहीं करना है। पहले बैच वाले जो बच्चे हैं उनको जैसे मैं तीन तारीख को वीडियो दूंगा, ठीक है, यानी तीन की जो वीडियो होगी, क्योंकि पहला दिन है भाई, अब तीन क्या पहला बैच शिफ्ट कितने बजे से मुझे नहीं पता। अगर आपका शिफ्ट सपोज शाम को होता है, अभी मैंने देखा नहीं, शायद शाम को होगा, अगर इवनिंग समय में शिफ्ट होता है तो चार की सुबह में वीडियो दूंगा आपको ग्यारह बजे के आसपास उस दिन के पेपर के लिए, ठीक है। आपको क्या रहना है, कैसे रहना है, कितना कूल एंड काम रहना है, उसके हिसाब से। उसके बाद जितनों का पांच की शिफ्ट वालों से मतलब पेपर है, यानी आपसे मेरा अनुरोध है, रिक्वेस्ट है, लेकिन इतना कर कोई नहीं पाएगा, ध्यान से सुनना, इतना एटीट्यूड किसी के अंदर है नहीं, इतना मतलब संयम किसी के अंदर नहीं है। अगर आपके अंदर गट्स हैं, जितने मेरे स्टूडेंट हैं अगर मुझे सुन रहे हैं, चार की इवनिंग को पेपर होता है तो पांच की मॉर्निंग वाले चार वालों से बात मत करना, पेपर मत देखना, मेरा रिक्वेस्ट है। लेकिन तुमसे रहा नहीं जाएगा, तुम्हारे अंदर इतना मतलब संयम है ही नहीं, तुम सिर्फ और सिर्फ अपना पेपर देखना, बस मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, सिर्फ और सिर्फ अपना पेपर देखना, अपना देखने के बाद चार वालों का पेपर देखना। उसके बाद पांच की इवनिंग में जिसका पेपर है, अगर हिम्मत है, इतने गट्स हैं, तो चार पांच की मॉर्निंग और चार की इवनिंग वालों का पेपर मत देखना। जब तीनों सब लोग पेपर हो जाएंगे तब आपस में देख लेना। लेकिन इतना कितने छात्र कर पाते हैं, ये सबसे बड़ा लॉजिक है, ये सबसे बड़ी परीक्षा आपकी है। मेरा जैसा टीचर या मेरा जैसा स्टूडेंट अगर आपकी जगह में हूं, मैं तो कतई नहीं देखूंगा। अगर चार वालों का पेपर हो गया, होने दो भाई, मेरा तो पांच को है, मुझे क्या करना है। क्या मैं तुम्हारे पेपर को देख के खुद नेगेटिव हो जाऊं? कहीं पेपर क्वेश्चन टफ आ गया, मैं जितना आता है वो भी मैं भूल के उस पेपर को सोचूं जो हो चुका है, यार हमारा भी ऐसा आएगा। जैसे एक स्टूडेंट था हल्द्वानी में, वो मुझसे पूछ रहे थे, सर एक चीज़ बता दीजिए, चार की जो पाँच का जो इवनिंग का पेपर, उनको तो बहुत फायदा होगा। मैंने कहा क्या फायदा होगा? बोले सर उनको चार की इवनिंग वालों का और पाँच की मॉर्निंग वालों का पेपर पता चल जाएगा तो वो रातों रात कहानी बदल सकते हैं। मैंने कहा वाह क्या लॉजिक है, जिस बंदे ने पिछले एक साल से कहानी नहीं बदली, क्या वो रातों रात कहानी बदल सकता है? क्या कुमाऊं यूनिवर्सिटी या गढ़वाल यूनिवर्सिटी में लक्ष्मी पढ़ के जा रहे हो, क्या वो वन नाइट फाइट होती है, फिक्स डेरिवेशन, फिक्स कुछ क्वेश्चन होते हैं दस नंबर पंद्रह नंबर के, उनका रट्टा मार के उनके पर्चे जेब में ले जाके जा रहे हो, क्या वहाँ जो रातों रात कहानी बदल दोगे ये क्वेश्चन आएगा? ऐसा नहीं होता बिल्कुल भी। कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, आपका जो पेपर होगा वो दूसरे पेपर से अलग होगा, वो तीसरे पेपर से अलग होगा, लेकिन इतने चांसेस है कि क्वेश्चन आ ही जाएंगे सबके, तीन तीन सेट बनाने हैं और ये मान के चले कि पेपर आपका ठीक ठाक आएगा, बहुत टफ भी नहीं आएगा, बहुत आसान भी नहीं आएगा, ठीक रहता है पेपर, ठीक है। तो मैं ये देखना चाहता हूं कितने मेरे ऐसे स्टूडेंट हैं जिसके अंदर इतनी क्षमता है कि चार का पेपर होने वाले पांच की सुबह वाले न देखें और शाम को पांच की होने वाले चार और पांच के पेपर को न देखें, ठीक है। कितने ऐसे हैं मैं नहीं जानता हूं, अब आपका संयम, आपकी जो परीक्षा है वो सबसे महत्वपूर्ण है। तो मेरी दो वीडियो वहां पे आएंगी, ठीक है। अब आती है बात बाई चांस किसी केस में, चलो भगवान न करे ऐसा हो, किसी केस में सर हमारा पेपर खराब हो गया, मैं देखो होगा ही होगा, किसी न किसी का तो होगा यार, अब ऐसा तो नहीं कि हर किसी का अच्छा हो जाए, फिर तो भी बहुत टफ होगा ना। लेकिन इतना तो मतलब अपने अंदर के इंसान को जिंदा रखिए, इतना सोचिए कि दोनों माइंडसेट लेके जाना है। जैसे हमारे पास हमेशा एक बैकअप होना चाहिए, और आप तो खुशनसीब हैं, आपके पास तो पटवारी और लेखपाल का बैकअप है। कई लोग vdo/vpdo वाले पटवारी बनेंगे, गारंटी के साथ देख लेना, कई लोग vdo/vpdo में जो है वो उस पोस्ट में जाने के बाद भी पटवारी लेखपाल की तैयारी करेंगे, क्योंकि एक तो पटवारी लेखपाल का स्केल ऊपर है, और पटवारी और लेखपाल का जो पटवारी का खासकर जो पद है वो एडमिनिस्ट्रेटिव पद है, यानी प्रशासनिक पद के अंदर आता है, और राजस्व पुलिस वो है और वो अपने आप में एक प्रशासन का हिस्सा है। डिस्ट्रिक्ट में जो एडमिनिस्ट्रेशन होता है, जिलाधिकारी, अपर जिलाधिकारी, उप जिलाधिकारी, तहसीलदार, नायब तहसीलदार, कानूनगो, पटवारी, यानी कहीं ना कहीं उस चैन का हिस्सा है जहाँ प्रशासन, और प्रशासन में हमेशा पावर होती है। तो आप लोग हमेशा याद रखना, प्रशासन किसका यूज करता है, शक्ति का यूज करता है। और शक्ति क्यों मिलती है उसको, क्योंकि वैधानिकता है, यानी यानी विधान उसको है, वैधानिक तरीके से उस पावर का यूज करता है। तो कई लोग उसमें आएंगे। तो इतना मत सोचना, इतना नेगेटिव मत होना कि हमारा नहीं हुआ तो क्या हुआ। तो आपके पास ऑप्शन है, आपके पास बैकअप है, बैकअप हमेशा रखते हो। जब बताओ एक बार इधर उधर ट्रैवलिंग में जाते हो तब तो बड़ा बैकअप लेके चलते हो, बोला कि गर्लफ्रेंड है सर क्या करें, लेके जाते हैं बैटरी बैकअप, बैटरी कहीं फ्यूज होगी, कहीं लोग गांव जाते हैं लाइट नहीं होती, बैटरी बैकअप वहां तो बड़ा लेके जाते हो, बड़ा खुशी खुशी। यहाँ भी बैकअप रखो, बैकअप होना अच्छी बात है, हम हंड्रेड परसेंट अपने एग्जाम में दे सकते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हमारा वही सब कुछ है, हम इसके अलावा किसी काम के नहीं है, ऐसा नहीं सोचना है, ठीक है। इस तरीके से आपको एक एटीट्यूड के साथ जाना है। होप कीजिए आपका पेपर बहुत ज़्यादा ठीक अच्छा होगा, पेपर अच्छा आएगा, आपने मेहनत की है और मेहनत करने वालों का साथ ऊपर वाला भी देता है, हमेशा इस चीज़ को ध्यान रखना है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हमने मेहनत की है सर पेपर कुछ अलग ही आएगा, लीक से अटके आएगा। बस इतना ध्यान रखना है। फिर से कह रहा हूं, अगेन एंड अगेन कह रहा हूं, उस दिन भी कहूंगा जिस दिन पेपर होगा, आज भी कह रहा हूं जिस दिन पेपर नहीं है, अभी एक हफ्ता बचा है, ये नहीं होना है। आपसे एक रिक्वेस्ट है, भावुक मत होना, ठीक है। रिक्वेस्ट है आपसे, भावुक मत होना। भावुक का मतलब कई लोगों को अभी तक समझ नहीं आया कि सर ये भावुक भावुक क्या लगा रखी है, समझ नहीं आ रहा। भावुक का ये मतलब है आपके मार्क्स आ गए हैं 56 एग्जैक्ट है, ठीक है। पेपर है बहुत ज्यादा हार्ड, आपने कहा सर हम तो इतने कम, इतने कहाँ कट ऑफ आती है, गोले लगाए गोले लगाए गोले लगाए गोले लगाए, 94 गोले लगा दिए और फाइनल रिजल्ट पूछा कितने आ रहे 45। ऐसा नहीं कर, करना है, ठीक है। पेपर हार्ड आता है, पैंसठ सत्तर नंबर अगर आपके आ रहे हैं, पचपन साठ बासठ नंबर आ रहे हैं, दस पंद्रह बीस क्वेश्चन आप गोले कर सकते हैं, वो भी कौन से जिसमें आपको डाउट है, यानी आपको दो ऑप्शन में से लग रहा है कि ये तो नहीं हो सकते हैं, इन दोनों में से कोई ना कोई ऑप्शन हो सकता है। इस प्रकार की अगर आपकी कंडीशन बनती है, इस प्रकार की अगर आपकी स्थिति बनती है, तब तो आप क्या कर सकते हैं, तुरंत उसमें एक मतलब गोला खेल सकते हैं, यानी गोला लगा सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका लगता है कि पेपर हार्ड आ गया है, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, रिक्वेस्ट है कि ऐसा करना भी नहीं है, ठीक है। इस तरीके से आपको आगे बढ़ना है। हम लोग दो क्लासेस अब यहाँ से देखेंगे कंप्यूटर की, दो क्लासेस हम लोग देखेंगे इसके बाद मॉडल मतलब मेडिवल हिस्ट्री की, चार क्लासेस हैं। उसके बाद चार की सुबह आऊंगा मैं, क्योंकि इवनिंग में शायद पेपर है, आपको समझाऊंगा। उसके बाद रिक्वेस्ट करता हूं चार की चार वालों का पेपर पांच वाले न देखें और पांच की इवनिंग वाले जो हो पांच की और चार के पेपर को मत देखें, अपना ही पेपर देखें, छः के बाद जो भी हो वो देखते रहें। इन्हीं शब्दों के साथ फिर मिलूंगा आपके साथ अगले सेशन में। अपना ध्यान रखिए। Thank you.